Hello everyone, M S study JH में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को क्लास दसवीं का विज्ञान का चैप्टर टू में आज आप लोगों को बताने वाले हैं अम्ल एवं क्षारक धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करता है। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं।
अब समझते हैं आज हम लोग अम्ल एवं क्षारक धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करते हैं। तो अम्ल एवं क्षारक धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करते हैं इसके बारे में हम लोग समझेंगे क्रियाकलाप 2.3 एक्टिविटी के अनुसार। तो चित्र 2.1 के अनुसार उपकरण व्यवस्थित कीजिए, जो आप यहाँ पर चित्र में देख रहे हैं 2.1, इस चित्र के अनुसार है से उपकरण को व्यवस्थित कीजिए। एक परखनली में लगभग 5 मिलीलीटर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल लीजिए, इसमें दानेदार जिंक के टुकड़े डालिए। दानेदार जिंक के टुकड़े की सतह पर आप क्या देखते हैं? तो दानेदार जिंक के टुकड़े के सामने हाइड्रोजन गैस के बुलबुले दिखाई देंगे। उत्सर्जित गैस को साबुन के विलयन से प्रवाहित कीजिए। जो उत्सर्जित जो गैस हुआ निकला, उत्सर्जित हुआ, तो उस गैस को साबुन के विलयन से प्रवाहित कीजिए। साबुन के विलयन में बुलबुले क्यों बनते हैं? जलती हुई मोमबत्ती को गैस वाले बुलबुले के पास ले जाइए, आप क्या परीक्षण करते हैं? तो जलती हुई मोमबत्ती को ऐसे गैस वाले बुलबुले के पास ले जाते हैं तो फट फट की ध्वनि के साथ हाइड्रोजन गैस का दहन होता है, जो आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं। ये है से तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ ये जिंक जो है ये जिंक सल्फेट बना लेता है और हाइड्रोजन गैस को विस्थापित कर देता है। तो ये हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित हुआ तो इस साबुन के विलयन में डुबोया गया और साबुन के विलयन से हाइड्रोजन के बुलबुले निकल आते हैं। और जब बुलबुले ये गैस निकला तो उसके सामने ऐसे मोमबत्ती, जलते हुए मोमबत्ती को है उसके पास ले जाते हैं तो हाइड्रोजन गैस ऐसे फट फट की ध्वनि के साथ जलता है, दहन होता है। ठीक है, इसी प्रकार आगे है कुछ अन्य अम्ल जैसे हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोनियम एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ यह क्रियाकलाप को दोहराइए। फिर से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोनियम एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ इसी प्रकार से क्रियाकलाप को फिर से दोहराइए। प्रत्येक स्थिति में आपका प्रेक्षण समान है या भिन्न है? तो प्रत्येक स्थिति में क्या होगा, समान ही होगा। इसी प्रकार आगे समझेंगे। ध्यान दीजिए कि ऊपर दी गई अभिक्रियाओं में धातु अम्लों से हाइड्रोजन का विस्थापन करता है। हाइड्रोजन गैस के निकलने से यह पता चलता है अम्ल के अवशिष्टों के साथ मिलकर धातु एक यौगिक बनाता है जिसे लवण कहते हैं। अम्ल के साथ अब धातु की अभिक्रिया को इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं, जैसे अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है।
आपने जिन अभिक्रियाओं का प्रेक्षण किया है, क्या आप उनका समीकरण लिख सकते हैं? लिख सकते हैं? तो हाँ, लिख सकते हैं। क्रियाकलाप दो पॉइंट फोर, दो पॉइंट फोर एक्टिविटी से समझते हैं आगे। एक परखनली में जिंक के कुछ दानेदार टुकड़े लीजिए या टुकड़े रखिए, उसमें दो मिलीलीटर सोडियम हाइड्रोक्साइड का घोल मिलाकर उसे गर्म कीजिए। तत्पश्चात मतलब उसके बाद चित्र के अनुसार क्रियाओं को दोहराइए एवं अपने प्रेक्षण को लिखिए। इस अभिक्रिया को निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड और ये जिंक है, ये दोनों आपस में अभिक्रिया कर sodium zincate plus hydrogen gas उत्सर्जित करता है। तो आप देखेंगे कि अभिक्रिया में पुनः हाइड्रोजन बनता है, किंतु ऐसी अभिक्रिया सभी धातु के साथ संभव नहीं है। इसी प्रकार आगे समझेंगे दो पॉइंट वन पॉइंट तीन में धातु हाइड्रोकार्बन तथा धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ कैसे अभिक्रिया करता है, मतलब धातु कार्बोनेट तथा धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ कैसे अभिक्रिया करता है। तो इसके बारे में एक्टिविटी से समझते हैं। क्रियाकलाप 2.5 से दो परखनली लीजिए, उन्हें ए एवं बी से नामांकित कीजिए, मतलब नाम लिख लीजिए उस परखनली को। परखनली ए में लगभग zero point five gram sodium carbonate लीजिए एवं परखनली बी में zero point five gram sodium hydrogen carbonate लीजिए। दोनों परखनली में लगभग दो मिलीलीटर तनु हाइड्रोक्लोरिक मिलाइए, यानी ए और बी दोनों में है से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाइए तनु। आपने क्या निरीक्षण किया, क्या देखेंगे? तो चित्र पॉइंट दो पॉइंट दो के अनुसार प्रत्येक स्थिति में उत्पादित गैस को चूने के पानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का यानी विलयन से प्रवाहित कीजिए एवं अपने निरीक्षणों को अभिलिखित कीजिए, जो आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं। उपरोक्त क्रियाकलाप में होने वाले अभिक्रियाओं को इस प्रकार लिखा जा सकता है, जैसे परखनली ए में है से सोडियम कार्बोनेट और हाइड्रोक्लोरिक दोनों ये आपस में अभिक्रिया कर सोडियम क्लोराइड और जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। फिर परखनली बी में भी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ जब मिलाएंगे तो क्या बनता है, सोडियम क्लोराइड और जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। इसी प्रकार आगे समझेंगे उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड गैस को चूने के पानी से प्रवाहित करने पर, तो ये चूने के पानी है यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोला जाता है और ये कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये दोनों आपस में अभिक्रिया कर कैल्शियम कार्बोनेट और जल का निर्माण करता है। तो यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट एक क्या है, श्वेत अवक्षेप है यानी दूधिया। अत्यधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर निम्न अभिक्रिया होती है, जैसे अगर अधिक से अधिक अगर कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करेंगे तो क्या बनेगा? तो कैल्शियम कार्बोनेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो अधिक से अधिक अगर कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा तो बनेगा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यानी जल में अविलयशील होगा, घुल जाएगा। चूना पत्थर या खड़िया या चौक कहते हैं एवं संगमरमर कैल्शियम कार्बोनेट के विविध रूप है। मतलब कैल्शियम कार्बोनेट से ही चूना पत्थर, खड़िया यानी चौक या संगमरमर पत्थर ये सभी बना हुआ है। सभी धातु कार्बोनेट एवं हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करके संगत लवण, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल बनाते हैं। इस अभिक्रिया को इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, जैसे धातु कार्बोनेट या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये दोनों है से अम्ल के साथ अभिक्रिया कर लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण करता है। ठीक है, तो कोई भी अम्ल में है अगर कोई ज़्यादा से ज़्यादा अगर कार्बन डाइऑक्साइड अगर मिला देते हैं तो ये क्या हो जाता है, एक श्वेत अवक्षेप का निर्माण होता है जो दूधिया हो जाते हैं, सफ़ेद कलर में हो जाता है। तो ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार अगले वीडियो में मिलेंगे। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि इसी तरह से आपको नए नए वीडियो मिलते रहे। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।